नमश्कर स्वागत है आपका दैनिक दिली नियूज में आपके साथ मैं हूँ अन्शुट चलिए शुरुवात करते हैं खबरों की उत्तर प्रदेश के यूवा समाज सेवी वप्रगती शिल समाजवादे पार्टी यूथ विंग के प्रदेश अध्यक्ष साथ खान ने अपने सामाजिक सहयोगी 26 से जनता की दिल में विशेस जगह बना ली है जिसके चलते राजनिती के शिर्श पर पहुँचकर साओध खान के चहरे को प्रदेश में बड़ी पहचान मिली है तथा अपने सरल व्यक्तितु के दम पर आम जन्मानस के दिलों में जगह बनाने कुले कर साउध खान उत्तर प्रदेश के राजनेतिक गलियारों में चर्चित है आज दैनिक दिली न्यूज के ब्यूरोचीफ एहसन रईस से साउध खान अपने राजनेतिक भविश्य वक्काई एहम मुद्दों पर चर्चा करेंगे जोब खान जी मेरा पहरा सवाल आप से है कि परदेश में भाजपा सरकार है और बहुत ज्यादा इसका विरूद हो रहा है आपकी पार्टी किस हद तक इसका विरूद करने को तया करती है हम लोगे जंटा जितने भी मुद्धेयें इस सभी मुद्धों को हम वारार सबस्दीन के वबराना सबस्की सबस्क्राइब करेंगे अभी 2022 के चुनाओ आने वाला है, इतनी वर्ष आ गया है, क्या तैयारिया हैं चुनाओ को लेकर आपके, चुनाओ के लिए पूरी तैयारिया है, और घासी ने तर्मारा है, वो सप्टाय करेंगर, कई लोग हैं जिन्होंने अपनी सिक्टों पर तैयारिया शुरू कर दी, हम लोग की उसके नज़ा रखे हुए हैं कि कहां किस तरह से किसको टिकेट देना है, और कई दालेक्स हैं जिनसे हमारी बाची चल लिए, बाची जो भी होगा उचीट दितलता है, नहीं कहीं कई गटवंदन की तरह आप लोग जा रहे हैं 2022 में, अभी फिलाल तो हम लोग आप शुपाया जी के काफी करीबी हैं उनके पुद्र के काफी करीबी हैं और अपने काम से करीबी हैं लगलव की जन्ता आपको पसंद करती है आपने लागडाउन में बहुत विरिगों की मदद की है और उस मज़े से लोगों के दिलों में जगा बनाई है तो क्या ये कही कुछ राजितिक तैयारी कही जायर लोग ऐसा कायस लगा रहे हैं यह दिजी सवाल मेरा आपसे देखे राजीत में समी का दिल होता है मन होता है कि कुछ न कुछ किया जाए अगर जंता मौका देगी और पार्टी ने अगर समान दिया तो बिलकुल कहीं कोई दिकत नहीं है बिलकुल चलेगे जब तैय कर लिया है जब उनके साथ लेना है उनके साथ है तो जहां तक भी जाएगे जितना उपर जाना हो पे जाएगे जितना निचे जाना हो पे जाएगे जितना निचे जाना हो जाएगे उनी के साथ नहीं के साथ नहीं के साथ नहीं के साथ नहीं के तो हमको और आपको सबको आना चाहिए, समाज के लिए यही एक ऐसी चीज है, जो जीवन में लोग याद रखते हैं। यह सीधी बात कारिक्रम है मारा वैदिक दिल्ली से एक परस्ता सवाल मुझे आपसे दिखना है। आपका जो समाज की तरफ जो सेवा का नदरिया था वो राजमीत पे आने से पहले था या राजमीत ने आये तब से शुनूर का। बहुत पहले से था यह से स्कूल के टाइम था तब से यह था कि किसी की किसी तरह मदद करी जाए। और कोई नब बज़े जरूर होती है कि इनसान राजमीत पर आता है। सोचल वर्क करते करते यह लगा कि हाँ लोग भी मदद करने चाहिए। अधिकारी आजकर इतने ढीट है कि आप पीछे की बैटिंग नहीं है या आप किसी तरह में नहीं है और कोई भी किसी कमदोर की बात सुनता नहीं है। जिस दिन आप बज़ूर होगी आपकी लोग पी सुनते हैं आप रहों भी मदद करसे। और कि आपाई रदेशी आप दूसन कायए हमारे चैनल के मांदिन से प्रदेश की जुक्ता। बिजैपी की हूकुत है जैसे इस पहसले ले रहे हैं बबंद करो सभद भनाग चनौती के उसनिते מאוד बगदेंगे और महौल हम भी इसलिए मैं आवान करना चाहूंगा अपनी तरफ से भी और अपनी पार्टी की तरफ से भी कि जो भी गलत हो अगर अन्याय है तो उसके लिए उसके पीछे खड़ा होना पड़ेगा उसे लड़ना पुड़ेगा लोहिया जी ने कहा है कि जब सड़के सुनी हो जाती है तो संस इसलिए हमको जनता के साथ मिलिके हम लोगों को सड़क पराना है और जनता की लड़ाई को रणा है यह हमारे साथ मौझू थे साहूद खान जी युवानेता प्रदेश के बहुत अच्छी बात कि इन्होंने हमारे कारिक्रम में हमारे साथ मौझू रहे आपने समय दिया उस झाल